बात करते हैं एक ऐसी महिला की जिसका नाम है Nisha Bangre. ये आजकल खासी चर्चा में है ना, ये अब अधिकारी रही, ये deputy collector थी, लेकिन टिकट की चाह में इन्होंने पहले तो नौकरी को टाटा बाय बाय कर दिया और उसके बाद ये चाह रही हैं कि अब आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, ये उस समय की भाषा में आपको सुनाऊंगा अभी कि उन्होंने किस तरीके से सरकार को उल्टी सीधी बातें कह के नौकरी छोड़ी थी, उसके बाद आज किस प्रकार से वो नौकरी ज्वाइन करने के लिए बातें कर रही हैं, ये सब बातें हम आपको बताएंगे। जब इन्होंने, जब इनका इस्तीफा स्वीकार नहीं किया गया तो देख सकते हैं आप लोग इस तरीके से इनके कपड़े फाड़ दिए, फाट, फट गए थे, मतलब जो वो होता ना, अब फट गए थे या फाड़ दिए गए थे, ये तो, तो कई लोगों ने इसका विरोध भी किया, कई लोगों ने बताया कि कपड़े फाड़े नहीं थे, किसी ने मतलब जानबूझ के फाड़े, इस टाइप की बहुत सारी बातें चली थी उस समय। तो उनकी ये हम पहले बयान सुनते हैं जब उन्होंने इस्तीफा दिया था। इस्तीफा क्यों दिया था पहले समझ लीजिए। इन्होंने इस्तीफा इसलिए दिया था क्योंकि विधानसभा का चुनाव होने वाला था, कांग्रेस इनको टिकट दे सकती थी, इसके लिए इन्होंने deputy collector का पद छोड़ दिया। ठीक है भैया, छोड़ दिया। छोड़ने के बाद ना तो इनको विधानसभा का टिकट मिला, उसके बाद इन, इनकी भाषा सुर बदल गए, लेकिन इन्होंने कांग्रेस ने इनको फिर मनाया, फैलाया, फुसलाया और कहा कि चलो हम आपको लोकसभा का टिकट दे देंगे। अब लोकसभा चुनाव की लिस्ट भी जारी हो चुकी है और ये बैतूल से टिकट मांग रही हैं। ठीक है, अब टिकट मांग रही हैं लेकिन इनको टिकट तब भी नहीं मिल रहा है। अब लोकसभा का चुनाव का टिकट भी नहीं मिला, तो अब क्या करें भैया, टिकट नहीं मिला तो अब इनको वापस से अधिकारी बनने की सूझी। अब जिस पति पत्नी के या परिवार की दुहाई देती थी रहने के लिए, आज उन्हीं पति पत्नी की दुहाई के माध्यम से उन्हीं के लिए अपनी सांत्वना के तौर पर अधिकारी बनने की पेशकश की जा रही है। चलिए पहले सुनते हैं उनका ये एक वीडियो जो चुनाव के पहले का है।
अधिकार मुझे नहीं मिलता है तो मैंने अपना इस्तीफा प्रमुख सचिव मध्य प्रदेश शासन सामान्य प्रशासन विभाग को भेजा है। अपने घर के उद्घाटन में अपने परिवार के साथ, अपने बच्चे, अपने माता पिता, अपने पति के साथ रहने का जो मेरा अधिकार है, अगर यह अधिकार मुझे नहीं मिलता है।
तो नौकरी में जब वापस जाने का आवेदन 18 जनवरी 2024 को ही दे दिया था।
और ये अभी रिसेंटली करंट वीडियो है, इसको आप सुनिएगा। उस चुनाव के पहले क्या बोल रही थी कि पति पत्नी के साथ रहने वाली ऐसी नौकरी मैं क्या करूंगी, और इसके लिए बेहतरीन रिएक्शन भी है, मैं रिएक्शन भी दिखाऊंगा। पहले आप इनका ये बयान सुनिए अभी करंट का।
परिवार का दबाव ऐसा है कि आपको नौकरी में जब वापस जाने का आवेदन 18 जनवरी 2024 को ही दे दिया था और परिवार के दबाव में ही दिया था। परिवार चाहे मायका पक्ष हो, ससुराल पक्ष हो, दोनों का यही कहना था कि पार्टी, कांग्रेस पार्टी ने आपको टिकट देने का वादा किया था, विधानसभा में आपको नहीं दिया, फिर लोकसभा में किया था, अभी भी नहीं दिया। तो परिवार का दबाव ऐसा है कि आपको अपनी नौकरी के माध्यम से जो है जनता के हित में और राष्ट्र के हित में कार्य करना चाहिए। इसीलिए मैंने नौकरी में जाने का आवेदन जो है बड़े अधूरे मन से दिया था। अभी तक मैंने कोई बहुत खास प्रयास नहीं किया, आवेदन ज़रूर दिया है, तीन महीने हो चुके हैं।
आप एक पढ़ी लिखी महिला हैं, नौ, सरकारी नौकरी भी कर चुकी हैं, तो क्या आखिर कांग्रेस ने ऐसी वादा खिलाफी क्यों की?
ये तो उनका लुकआउट है, वो उनका है कि वो क्या करना चाहते थे। पहले तो उन्होंने विधानसभा में, मैं तो अपनी नौकरी अच्छे से कर ही रही थी, उनके ही द्वारा पहले बुलाया गया, फिर पार्टी टिकट देने की बात करी गई। मेरा कोई खुद से ऐसी रुचि थी नहीं, क्योंकि मेरी कोई पारिवारिक या राजनीतिक पृष्ठभूमि नहीं है जिसकी बदौलत मैं राजनीति में आगे बढ़ सकूं। लेकिन फिर भी मैंने ये दुस्साहस किया था सिर्फ इसीलिए कि उन्होंने वादा किया कि हम आपको विधानसभा का टिकट देंगे। विधानसभा का नहीं दे पाए तो उस समय कहा था लोकसभा का टिकट देंगे, तो वो भी नहीं हो पाया। तो हमारे परिवार वालों को बड़ा ठगा सा महसूस हो रहा है, बहुत दुखी हैं, तो उनको ध्यान में रखते हुए मुझे आधे ही मन से ये फैसला लेना पड़ रहा है कि नौकरी में वापस जाने का आवेदन दिया था।
ऐसा कोई नियम है कि अब आप नौकरी में वापस जा सकती हैं?
बिल्कुल ऐसा मुझे बताया है किसी ने कि पहले लोगों ने चुनाव लड़के भी और हार कर भी।
तो देखिए इन्होंने टिकट के लिए क्या क्या नहीं किया। अगर मैं तो ठीक है, आपका रिएक्शन अगर आपको देना है तो चैनल सब्सक्राइब करके आप कमेंट कर सकते हैं। कई लोग कमेंट नहीं कर पा रहे होंगे, लेकिन आप चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे, कमेंट करेंगे। अब देखिए कमेंट में लोगों ने क्या दिया। देखिए लल्लन टॉप को दिए गए इंटरव्यू के बाद, लल्लन टॉप को दिए गए इंटरव्यू के बाद सोशल मीडिया पर, सोशल मीडिया पर जमकर सबने इनकी क्लास लगा दी। इन्होंने Nisha Bangre के लिए क्या कहा, बिना परीक्षा बहाली ना हो, स्वार्थ सबके सामने दिख गया है। राजनीति में खुद की तरक्की चाहिए थी, जनता की सेवा के नाम पर अब करो सेवा। यानी कि बोले हम जनता की सेवा करेंगे, आप किसी पार्टी की नहीं हो सकती, आपका उद्देश्य जनसेवा नहीं करोड़पति बनना है। इनको राजनीति में मिला लगा कि भैया यहां पर तो फायदा मिल जाएगा। अब जबकि ना तो घर के ना घाट के वाला काम हो गया है, तो अब ना तो वहां करोड़पति बन पा रहे हैं, क्योंकि करोड़पति बनने के लिए तो राजनीति में जा रहे थे, ऐसा तो लोगों का सबका मानना है। अगर इनको चुनाव लड़ना ही है तो निर्दलीय लड़ लो भैया, कौन रोक रहा है? समाज सेवा करना है जरूर थोड़ी कि कांग्रेस से बीजेपी से लड़ो, लड़ दो निर्दलीय अगर समाज सेवा करना है तो जनता वैसे जिता देगी आपको। अब देख लीजिए, पैसा ऑक्सीजन है, बिना पैसे के कितने दिन रहोगी। बहुत हो गया, राजनीति में टिकट मिल गया होता तो जैसे शिवराज पांच एकड़ से पांच पीढ़ी तक बंदोबस्त कर लिए हैं, वैसे ही आपके वारे न्यारे हो गए होते। वास्तविकता तो यही है कि अब कोई भी राजनेता, अगर आप अरविंद केजरीवाल जी को देख लीजिए, जब कहते थे हम चार घर के कमरों में रहेंगे, लेकिन आज 80 करोड़ से ज्यादा का तो इंटीरियर अकेला है उनका। अब फंस गए रे ओबामा, लोगों को बेवकूफ समझ रखा है क्या? आरोप लगाने के लिए खुद ही कपड़े फाड़ लिए, ऐसा अफसर कितने निर्दोष और गलत तरीके से सजा दिलवा सकता है। देख लो आरोप, ये तो लोग ही बोल रहे हैं भैया, मैं नहीं बोल रहा, ठीक है। यहां पर आप देखोगे, ठीक है, माखी गुड़ में गड़ी रहे और पंख रहे लिपटा है, हाथ मले और सिंध रहे लालच बुरी बला है। यही हाल हुआ मैडम जी, पद पर रहकर भी आप जनता की सेवा कर सकती थी। संघर्ष के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कुछ लोग, एक आध लोग तो कमेंट अच्छे पॉजिटिव भी कर रहे हैं। आपका क्या कमेंट है कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। दम है तो निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर लड़ो, सेवा ही करना है तो बहुत अच्छी बात है। आप जैसे समाज के साथ धोखा करने वालों के साथ ऐसा ही होना चाहिए। लो भैया, लोगों ने छोड़ा नहीं है, दोबारा नौकरी में नहीं लेना चाहिए। जय श्री राम। इनका उद्देश्य एक साथ करोड़पति बनना था, इसलिए राजनीति में आ गई। क्या जनसेवा एसडीएम बनकर नहीं हो सकती थी? ये सवाल है हमारे कुछ दर्शकों का, ठीक है। आप भी कमेंट करिएगा, आपके साथ धोखा हुआ, आप फिर से पीएससी की परीक्षा दो, एक और बड़ा क्वेश्चन, ठीक है। और हाँ, किसी को पीएससी की परीक्षा देना हो तो हमारे नोट्स अवेलेबल हैं, दीप्ति अकेडमी के नोट्स भी अवेलेबल हैं और हमारी क्लासेस भी अवेलेबल हैं। अगर आप चाहें तो हमारी एप्लीकेशन पर जा सकते हैं, ठीक है, प्ले स्टोर पर जाइए, एप्लीकेशन पर जा सकते हैं। साथ ही साथ, जी हाँ, साथ ही साथ हमारे यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हमारी पूरी टीम आपको पढ़ाती है, अभी हमारी क्लासेस भी चल रही हैं। तो जिनको पीएससी अगर देना है तो वो लोग हमारे चैनल को एमपीपीएससीडीएस को ज्वाइन कर लीजिए। हमारी पूरी तगड़ी टीम है, आपके लिए बेहतरीन कंटेंट बनाती है, हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है। और हाँ, mobile application Deepti Singh academy download कर लीजिए प्ले स्टोर से। मात्र मात्र बारह सौ रुपए में आपको प्रीलिम्स, चौबीस सौ रुपए में एमपीपीएससी मेंस, और अगर प्री मेंस दोनों करना है तो पैंतीस सौ रुपए में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको दोबारा पीएससी देना हो किसी को भी, ठीक है, दोबारा पीएससी देने वाले अगर आपका सिलेक्शन नहीं हो रहा है तो आप हमारे यहां से पढ़ सकते हैं। आपका उद्देश्य सिर्फ सेल्फिशनेस है, ये बोला गया है, ठीक है। तो ये आपको लालच बुरी बला है, खत्म, टाटा बाय बाय। ये कमेंट देखिए, दस साल बाद मैडम कलेक्टर बनती है और बाद में कमिश्नर भी बन जाती, अगर जॉब वापस मिलती है तो मैं इसके अगेंस्ट कोर्ट जाऊंगा। भैया ये कौन है, आईपीएस पावर करके कोई बोल रहे हैं कि अगर मैडम को नौकरी दोबारा मिलती है तो मैं इसके अगेंस्ट कोर्ट जाऊंगा, ये अच्छी लोक सेवक कभी नहीं हो सकती। अब देख लेते हैं भैया, ये सारे जो कमेंट हैं, आपका क्या कहना है। इसी प्रकार की नौकरी को जूते पर रखने की एक और नई खबर आई है। एक डॉक्टर्स हैं, एक डॉक्टर हैं जिन्होंने, एक डॉक्टर हैं।